हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो थर्ड टी ट्वेंटी खेला जाएगा। जानेंगे इस वीडियो में किस तरीके से आज आप अपनी कौन सी स्ट्रेटेजी लगा के कैसी स्मॉल लीग और कैसे ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो, कौन से ट्रम्प पिक्स रहने वाले हैं, सब डिटेल में समझेंगे। बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है। स्टार्ट करेंगे पिच रिपोर्ट से। ये जो मुकाबला है बरसापारा क्रिकेट स्टेडियम गुवाहाटी के ग्राउंड पर खेला जाएगा। कैसा रहता है ये wicket? Overall T twenty international के यहाँ पे दो मुकाबले खेले गए, जहाँ पर 178 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। डोमेस्टिक के दो मुकाबले खेले गए जहाँ 198 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। अगर हम रिसेंटली ये जो मैचेस खेले गए ना, दो दो मैचेस, अगर हम उसको डिटेल में देखें तो यहाँ एक सौ निन्यानवे, यहाँ पर एक सौ सत्तानवे, एक सौ बयानवे, यहाँ पर आओ ये इंडिया और साउथ अफ्रीका 200 प्लस दोनों इनिंग में। इसके बाद ये कुछ सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के डोमेस्टिक के मैचेस खेले गए, एक सौ छिहत्तर बनाए, यहाँ पर एक सौ तिरानवे। तो मोस्टली मैचेस में आपको रन्स बनते हुए दिखे हैं। अब उसका रीज़न क्या है कि इसकी जो बाउंड्रीज होती है वो काफ़ी छोटी होती है, ऑलमोस्ट साठ पैंसठ के समथिंग ही रहता है। तो यहाँ पे रन्स बनाना उतना मुश्किल नहीं होता है, जनरली बल्लेबाजों के मुफीद रहता है ये विकेट। अगर हम बात करें बॉलिंग डिपार्टमेंट से, तो जो अभी हमने पाँच मैचेस देखे उसमें स्पिन को पच्चीस, पेसर्स को छब्बीस। फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा विकेट नहीं गिरा है, सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकेट गिरा। और सिंपल सा वो बात है, यदि फर्स्ट इनिंग में अच्छा स्कोर हो जाता है दो सौ के समथिंग, तो सामने वाली टीम ऑलरेडी प्रेशर में आ जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ पिच रिपोर्ट है। और हाँ, अगर आपको याद होगा आईपीएल में तो पंजाब के जो मैचेस यहाँ पे हुए हैं वहाँ पर क्या हुआ है कि सेकंड इनिंग में हैवी ड्यू आता था। अगर यहाँ पे ड्यू एक्सपेक्टेशन रहेगी वो आफ्टर टॉस मैं आपको बता दूंगा, उसके लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना। और अगर मान लो कि बैटिंग फ्रेंडली विकेट नहीं रहा, स्लो विकेट होने के चांसेस है, तो वो भी आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दिया जाएगा। लेकिन एनालिसिस इस तरीके से रहेगा कि विकेट कैसा भी हो, चाहे स्लो हो चाहे बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट हो, तो आपको ये पता रहेगा पहले से, अगर आप एनालिसिस फॉलो करोगे तो कौन सा प्लेयर किस विकेट पे अच्छा खेलता है, ताकि आप इजीली पिच रिपोर्ट पता चलने के बाद अपनी टीम अकॉर्डिंगली सेलेक्ट कर पाओ। इसलिए एनालिसिस फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। ये दोनों टीम का ओवरऑल हेड टू हेड अट्ठाईस मुकाबले खेले गए, इंडिया ने सत्रह बार जीते, ऑस्ट्रेलिया ने दस बार। रेन के चांसेस है नहीं। ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। इंडियन टीम लास्ट दोनों मैचेस जीत कर आ रही है, ऑस्ट्रेलिया हार कर आ रही है। इंडियन टीम में लेफ्ट हैंडर्स की कमी नहीं है। यहाँ पर ये लोग ट्रेविस हेड को खिला सकते हैं और यहाँ पर ये लोग एक पेसर्स जो इनको लास्ट मैच में कमी खली, हो सकता है तनवीर सांगा या एडम जंपा में से किसी एक को निकाल के केन रिचर्डसन या फिर जेसन बेहरेनडॉर्फ को खिलाया जा सकता है। तो ये कुछ चेंजेस हो सकते हैं। बाकी अगर हम बात करें इंडिया की प्लेइंग इलेवन, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है, यशस्वी जायसवाल, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई और अर्शदीप सिंह। लास्ट मैच में ऋतुराज गायकवाड़ ने अपनी फॉर्म पकड़ी। ईशान किशन लगातार कंसेक्यूटिव दो फिफ्टी जड़ के आ रहे हैं। यहाँ पर रवि बिश्नोई ने अच्छा किया, प्रसिद्ध कृष्णा ने अच्छा किया, अर्शदीप का थोड़ा डिसेंट परफॉर्मेंस रहा है, यशस्वी ने काफ़ी अच्छा किया है। ठीक है, इंडियन टीम के जो गेंदबाज रहेंगे पावर प्ले के, वो है अर्शदीप सिंह, प्रसिद्ध कृष्णा, रवि बिश्नोई। यदि मैथ्यू शॉट खेलेंगे तो ये आपको पावर प्ले में दिखेंगे, अदरवाइज इन दोनों के ज़्यादा चांसेस हैं। डेथ में अर्शदीप सिंह ऑलमोस्ट और मुकेश कुमार, प्रसिद्ध कृष्णा एक एक ओवर लेके आते हैं। ये इनके पांच गेंदबाज हैं जो मेनली चार चार ओवर डालते हैं।
आ, ये कुछ प्लेयर वाइज स्टैट्स है, देखते हुए चलो। मैं हर मैच में ये आपको दिखाता हूँ डिटेल में आपको कैसे स्टैट्स पढ़ना है, आप पढ़ सकते हो। जिसका अच्छा स्टैट्स है उसको हमने येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। अब मान लो यहाँ पे आपको शिवम दुबे खेलते हैं तो उनका स्टैट्स देखना है, तो left hand batsman, right arm medium गेंदबाज, 18 मैच की 11 इनिंग में एक सौ बावन रन, 25 का एवरेज, 136 का स्ट्राइक रेट, एक बार 50 किया है। 18 मैच की 16 इनिंग में गेंदबाजी की है, 6 विकेट निकाले हैं। तो इस तरीके से आप इन लोगों का डिटेल में स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो। ये बॉलिंग से स्टैट्स है। <clears throat> इसके अलावा यदि आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, क्योंकि वहाँ पे जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। आफ्टर टॉस की सारी अपडेट और इस वीडियो के बाद कोई भी फर्दर न्यूज़ आती है वो वहीं दिया जाता है, जिसके बेस पे आप टीम में चेंजेस भी करते हो। तो फटाफट जुड़ जाओ, बिल्कुल फ्री है, इंपॉर्टेंट है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया गया है टेलीग्राम चैनल का। ये ऑस्ट्रेलियन टीम की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Steve Smith, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Sean Abbott, Nathan Ellis, Adam Zampa. हो सकता है ये सीन अबॉट के जगह पे भी एक एक्स्ट्रा पेसर को खिला ले और मैथ्यू शॉर्ट की जगह ट्रेविस हेड को लेके आ जाए, या फिर स्टीव स्मिथ की जगह पे भी लेके आ सकते हैं। देखो क्या चेंजेस होते हैं। अभी के लिए परफॉर्मेंस देखो तो उतना अच्छा कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस किसी का नहीं है। मार्कस स्टोइनिस लास्ट मैच में अच्छी फॉर्म में दिखे, बॉलिंग से नेथन एलिस ने 3 विकेट निकाला। यहाँ पर एक मैच में जोश इंग्लिस ने 110 किए थे, बाकी सबका डिसेंट सा परफॉर्मेंस है। लास्ट दो मैचेस का देख सकते हो। पावर प्ले के गेंदबाज इनके Marcus Stoinis, Nathan Ellis, Glenn Maxwell, Sean Abbott. Death में नेथन एलिस का ऑलमोस्ट श्योर, सीन अबॉट दूसरे। अगर यहाँ पे केन रिचर्डसन खेलेंगे तो वो आएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इनकी टीम से ये 6 बॉलर्स खेल रहे हैं, जिनमें से अगर आप देखोगे तो एक नेथन एलिस और एडम जंपा का ऑलमोस्ट श्योर रहता है कि 4-4 ओवर। तनवीर संघा यदि खेलते तो इनके भी 4 ओवर आप श्योर देखोगे। बाकी स्टोइनिस, एबॉट और ग्लेन मैक्सवेल ये आपको शेयर करते हुए दिखेंगे। तनवीर सांगा की जगह यदि केन रिचर्डसन खेलेंगे तो वो भी 4 ओवर करते हुए दिखेंगे, ठीक है। और अगर मतलब कोई बिल्कुल ही चेंज हो जाता है ना, इनका शकल ही चेंज हो जाता है बॉलिंग डिपार्टमेंट का, तो वो मैं आपको बता दूंगा कौन कितने ओवर चांसेस रखता है बॉलिंग डालने का आफ्टर टॉस, क्योंकि वो आफ्टर टॉस ही पता चल पाएगा। तो टेलीग्राम से जुड़ जाना। और ये प्लेयर वाइज स्टैट्स है, जैसे अभी मैंने इंडियन टीम का दिखाया, सेम वही फॉर्मेट में। मान लो ये ट्रेविस हेड खेलते हैं तो इनका स्टैट्स देख सकते हो, कितने का स्ट्राइक रेट है, कितने 50 किए हैं, कितने विकेट निकाले, इस तरीके से सब देखते हुए चलना है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो उसका स्टैट्स आपको देखने मिल जाएगा, तो प्लीज़ इसको इग्नोर मत किया करो, काफ़ी लोग इसको इग्नोर कर देते हैं। अब थोड़ा हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे, जब दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं तो किसका कैसा परफॉर्मेंस है। इंडिया की तरफ से सूर्य कुमार यादव 5 मैच की 5 इनिंग में 214 रन, 43 का एवरेज है। ईशान किशन 55, <clears throat> यशस्वी जायसवाल 37, गायकवाड़ का 29 का एवरेज है, रिंकू सिंह 27 का एवरेज है। यहाँ पर आओ तो मैक्सवेल का थोड़ा एवरेज रिकॉर्ड हो गया, मैथ्यू वेड का सही है, इंग्लिश का 38 का एवरेज है, टिम डेविड 26 और ट्रेविस हेड का 28 का एवरेज है। बॉलिंग से बात करें, अक्षर पटेल 5 मैच की 5 इनिंग में 9 विकेट, प्रसिद्ध कृष्णा 2 मैच में 4, बिश्नोई 2 मैच में 4। यहाँ पर नेथन एलिस 3 इनिंग में 6, बेहरेनडॉर्फ सात इनिंग में छः सात मैच की छः इनिंग में आठ विकेट। अब वेन्यू स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पर ये लोग एक एक मैच खेले हुए हैं, जिसमें सूर्य कुमार यादव ने इकसठ की एवरेज से इकसठ बनाया है। डोमेस्टिकली जायसवाल ने छत्तीस, जितेश शर्मा ने सत्ताईस। बाकी ऑस्ट्रेलिया की टीम यहाँ खेली नहीं है। बॉलिंग से देखो अर्शदीप सिंह एक इनिंग में दो विकेट है, यहाँ पर नेथन एलिस एक इनिंग में चार विकेट है। आईपीएल का रिकॉर्ड है ये। प्लेयर बैटल देख लेते हैं, वैसे तो कुछ खास है नहीं, देखो एक एक बार सब आउट हुए हैं, इससे किसी की स्ट्रेंथ और वीकनेस का अंदाज़ा नहीं लगेगा। गायकवाड़ जैम्पा की एक बार आउट हुए, चार गेंदों में छः रन बनाया। इस तरीके से ना आप सबका देख सकते हो। देखो इतना कुछ खास नहीं है जो मैं आपको बताऊं, जो कि आपकी स्मॉल लीग की टीम पे इम्पैक्ट डाले। ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन की बात करें तो मैथ्यू शॉर्ट रवि बिश्नोई के सामने स्ट्रगल करते हैं और ये लेग स्पिन के सामने भयंकर स्ट्रगल भी करते हैं। जॉश इंग्लिस, अक्षर पटेल ग्यारह गेंदों में दो बार आउट कर चुके हैं। यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल को अक्षर पटेल चौदह गेंदों में दो बार आउट किए। बाकी उतना कुछ खास है नहीं जो मैं आपको बताऊं। तो अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। सेक्शन से देखो Ishan Kishan must have pick, even तो कैप्टनसी मटेरियल भी है, क्योंकि वन डाउन बल्लेबाजी दो कंसेक्यूटिव फिफ्टीज कर चुके हैं, फॉर्म में भी हैं, विकेट कीपिंग तो कर ही रहे हैं, ठीक है। वन डाउन बल्लेबाजी है, ये भी विकेट जो है बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट है, तो must have pick. Matthew Wade थोड़ा नीचे आते हैं, अदरवाइज काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है। जॉश इंग्लिस के ऊपर मैंने रिस्क लिया है क्योंकि लास्ट मैच में फ्लॉप हुए, आप काफ़ी लोग इनको छोड़ के जाएंगे, बट बैटिंग विकेट के अच्छे खिलाड़ी हैं, that's why मैंने इनके ऊपर रिस्क लिया हुआ है। थोड़ा इनकंसिस्टेंट तो रहते हैं लेकिन फिर भी मैंने लिया हुआ है ड्यू टू बैटिंग विकेट, ठीक है। बैटिंग से मैंने लिया हुआ है जायसवाल को, जो कि मोस्टली बैटिंग विकेट पे अच्छा खेलते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग से ही अटैकिंग नेचर अपनाते हैं, जिसके वजह से बॉलर को प्रेशराइज कर देते हैं, एंड अगर ये पावर प्ले तक भी टिक जाते हैं ना तो अच्छा खासा चालीस पचास रन बना के जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा ये स्ट्रगल करते हैं इनिशियल फेज में यदि स्विंग अवेलेबल रहता है तो, उधर अगर स्विंग अवेलेबल रहा और जेसन बेहरेनडॉर्फ खेल रहे हैं थोड़ा दिक्कत कर सकते हैं। Surya Kumar Yadav T twenty specialist है, मैं इनको टी ट्वेंटी में कभी भी मिस नहीं करता हूँ, इवन तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के बेस्ट मटेरियल है। ऋतुराज गायकवाड़ स्पिन के बेटर खिलाड़ी हैं और ये स्विंग भी ठीक ठाक खेल लेते हैं, बट हाँ थोड़ा स्ट्रगल करते हैं। अगर बेहरेनडॉर्फ खेले और स्विंग अवेलेबल है तो ये थोड़ा स्ट्रगल कर सकते हैं। स्मॉल लीग के अच्छे पिक रहेंगे, मैंने नहीं लिया हुआ है थोड़ा क्योंकि मेरे पास अभी ग्यारह प्लेयर पूरे हो चुके हैं, बट विकेट को देखते हुए भी ये भी स्मॉल लीग के अच्छे पिक है। ये थोड़ा सदे हुए बल्लेबाज है, स्टार्ट करते हैं संभल के, उसके बाद पारी को सेलिब्रेट करते हैं। स्टीव स्मिथ देखो खेलते भी है ना तो मैं जनरली इनको लूँगा नहीं, उसका एक रीज़न है कि ये टी ट्वेंटी के ना उतने अच्छे बल्लेबाज नहीं माने जाते हैं यदि आप स्ट्राइक रेट के बेस पे देखोगे तो। और ऐसे बड़े पारी खेल सकते हैं यदि सामने ट्रेविस हेड या मैथ्यू शॉर्ट जो भी खेल रहे हैं वो अच्छी खासी हिटिंग कर रहे हैं और ये एक साइड से बस स्ट्राइक रोटेट कर रहे हैं, तो वो स्ट्राइक रोटेट करते करते ना ये बड़ी पारी खेल लेते हैं, वो वाली बात है। अभी के लिए मैंने छोड़ा हुआ है, अगर इनकी टीम चेस करे तो आप कंसीडर कर सकते हो, ड्यू फैक्टर रहेगा तो, बट मैंने नहीं लिया है। रिंकू सिंह थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं, अदरवाइज बल्लेबाज तो क्या ही बल्लेबाज है ये। टिम डेविड भी काफ़ी नीचे आते हैं, तिलक वर्मा उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। अगर इंडियन टीम को अच्छी शुरुआत मिल गई ना तो रिंकू सिंह इनके ओवर प्रमोट हो जाते हैं, ये भी दिक्कत है।
ऑलराउंडर से स्टोइनिस को लिया है, जिस तरीके से इनका बल्ले से परफॉर्मेंस आया है प्लस गेंदबाजी। देखो लास्ट मैच में सिर्फ दो ही पेसर खेले थे तो इनके अच्छे खासे चांसेस थे गेंदबाजी करने के, ठीक है, और इन्होंने किया भी है, और प्लस बल्लेबाजी। Maxwell must have pick captaincy material, देखो भले ही लास्ट मैच में फ्लॉप हुए बट तीन से चार ओवर कर सकते हैं अगर महंगे साबित ना हो तो, ठीक है, क्योंकि सामने सामने लेफ्ट हैंडर है, प्लस बल्लेबाजी से कभी भी ताबड़तोड़ पारी खेल सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। मैथ्यू शॉर्ट एक एवरेज ऑप्शन तो रहेंगे, हाँ लेग स्पिन उतना अच्छा नहीं खेल पाते हैं, लेकिन आ, ये ना ऐसा है कि बल्लेबाजी विकेट पे काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर सकते हैं, इनका बीबीएल काफ़ी अच्छा गया था, तो मैंने अभी के लिए तो इनको लिया है, बट ज़रूरत पड़ सकती है तो मैं इनके जगह पे ना गायकवाड़ को भी लेके जा सकता हूँ, ठीक है। अगर थोड़ा भी ऐसा लगा कि स्टार्टिंग में जो विकेट है वो थोड़ा टैकी बिहेव करेगा तो मैं भी मैं छोड़ सकता हूँ, अभी के लिए लिया है। अक्षर पटेल को मैंने छोड़ा हुआ है ये विकेट को देखते हुए, बैटिंग विकेट है, लेकिन देखो इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, कभी भी गुच्छे में विकेट निकाल सकते हैं, बल्लेबाजी आए तो हिट भी कर सकते हैं, बट बल्लेबाजी से मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, गेंदबाजी से मैं उम्मीद कर रहा हूँ। तो अगर आप इनको लेना चाहते हो तो सेकंड इनिंग में ज़रूर लेके जाइएगा, जब इंडियन टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे और ड्यू ना आ रही हो तो, ठीक है। अब ड्यू आती है ना तो क्या होता है, स्पिनर्स को उतना ज़्यादा ग्रिप नहीं मिलता है, तो या तो बल्लेबाज प्रेशर में आउट हो रहे हैं तो ही उनको विकेट मिलेगा, या फिर बल्लेबाज खुद गलत शॉट खेल के आउट हो रहा है तो ही उनको विकेट मिलेगा, अदरवाइज पिच से कुछ खासा सपोर्ट नहीं मिलता स्पिनर्स को अगर ड्यू आता है तो, ठीक है। लेकिन विकेट मिल सकता है, कंडीशन आपको बताया है, क्योंकि काफ़ी लोग इसको मिसलीड समझ लेते हैं, कहते हैं यार ड्यू आ गया तो स्पिनर को विकेट ही नहीं मिलेगा, मिल सकता है, कुछ कंडीशंस होती हैं। बिश्नोई को लिया, अगर इंडियन टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे तो मैं ज़रूर लेके जाऊंगा, और मैथ्यू शॉर्ट खेले तो इनको पावर प्ले में आप देख सकते हो, और वैसे भी ये रिस्ट स्पिनर जो है ना ये विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। नेथन एलिस इंपॉर्टेंट रहेंगे, फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, अच्छी खासी पेस है, विकेट टेकिंग एबिलिटी है। प्रसिद्ध कृष्णा को मैंने छोड़ा हुआ है, लास्ट मैच में भले विकेट मिल गया, लेकिन इतना कंसिस्टेंटली आप इनको गुच्छे में विकेट निकालते हुए नहीं देखोगे, मैंने छोड़ा हुआ है। अर्शदीप को लिया है, अगर इंडियन टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करेगी तो मैं इनको जरूर लेके जाऊंगा, अदरवाइज मैं छोड़ सकता हूं और इनकी जगह पे फिर मैं अक्षर पटेल को लेके जा सकता हूं। तो ये चेंज आफ्टर टॉस होगा, अभी के लिए मैंने इनको लिया हुआ है। एडम जैम्पा चाहे विकेट कैसी भी हो, ये विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज रहते हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, चार ओवर पूरा करते हैं, और रिसेंटली टी ट्वेंटीज़ में इनकी टीम ने इनको डेथ में भी यूज़ किया है, डेट्स वाई मैं फर्स्ट इनिंग में भी इनको कंसीडर कर लेता हूँ। सीन एबॉट है तो विकेट टेकिंग बॉलर, लेकिन रन्स काफ़ी ज़्यादा खाए इन्होंने, इंटरनेशनली अभी तक अपने आप को प्रूफ नहीं किया। हालांकि बल्लेबाजी एक फैक्टर है कि बल्लेबाजी से पॉइंट दे सकते हैं। टी संगा खेलते भी है तो मैं ज़्यादा इनसे उम्मीद करूंगा नहीं, क्योंकि वैसे भी इंडियन स्पिनर्स को अच्छा खेल लेते हैं, तो मैं ज़्यादा इनसे एक्सपेक्ट करूंगा नहीं। मुकेश कुमार बॉलिंग तो ठीक ठाक करते हैं, लेकिन विकेट टेकिंग एबिलिटी नहीं है। देखो अगर केन रिचर्डसन खेलेंगे तो मस्ट पिक रहेंगे, दत्त के गेंदबाज है, विकेट टेकिंग गेंदबाज है। जेसन बेहरेनडॉर्फ खेलेंगे तो अगर आप जायसवाल और गायकवाड़ में से दोनों दोनों को ले रहे हो ना तो फिर इनको छोड़ देना, अदरवाइज किसी एक को भी ड्रॉप कर रहे हो तो फर्स्ट इनिंग के गेंदबाजी में यदि इनिशियल स्विंग रहा तो इनको कंसीडर कर सकते हो। अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से, जहां पे कप्तानी मैक्सवेल, वाइस कप्तानी सूर्यकुमार यादव, मोस्ट प्रोबेबली वाइस कप्तानी मैं शायद ईशान किशन को कर दूं, क्योंकि फॉर्म भी है और विकेट कीपिंग बैकअप भी है। बट क्या है कि लास्ट दो मैचेस से लगातार चल रहा है तो मैक्सिमम लोग अब इनको कैप्टन करेंगे, तो मैंने थोड़ा रिस्क ले लिया इनको करके। बट आफ्टर टॉस देखो क्या होता है, क्योंकि इन दोनों के अलावा ये भी अच्छे ऑप्शन है और थोड़ा रिस्क लेना चाहो बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट रहा तो जायसवाल भी बेटर ऑप्शन है। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया, यहाँ पे आप गायकवाड़ को कब लेके जा सकते हो, इंग्लिश को कब मिस कर सकते हो, जैम्पा को कब मिस कर सकते हो, अर्शदीप को कब मिस कर सकते हो, शॉर्ट को कब मिस कर सकते हो, ट्रेविस हेड खेलेंगे तो कैसे लेना है, सब चीज़ें वीडियो में समझाई है। हर एक प्लेयर की इंपॉर्टेंस भी बताइए, कब बढ़ेगी कब घटेगी। बस आपको मैच कंडीशंस पता होनी चाहिए उसके लिए आफ्टर टॉस की, जो मैं आपको टेलीग्राम पे बताता हूँ बिल्कुल फ्री में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट और फ्री है, वहाँ जुड़ जाओगे। आफ्टर टॉस की आपने मैच अपडेट्स ले ली, वीडियो में आपको हर एक प्लेयर की इंपॉर्टेंस बताई गई है, दोनों को मिक्स करो, खुद से अपनी बेहतर टीम बना पाओगे। और ये स्मॉल लीग की टीम है, डेमो टीम है, आपको सिर्फ समझाने के लिए तीन चार मेंबर वाली टीम। यदि उनचास में एक करोड़ जीतने का सपना देख रहे हो तो उसके लिए आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी। ये जो कुछ ट्रम्प पिक्स है, प्रसिद्ध कृष्णा, सीन एबॉट, अक्षर पटेल, तिलक वर्मा और मुकेश कुमार, इनके अलावा भी ना मैं आपको कुछ एक प्लेयर आफ्टर टॉस बता दूंगा अगर प्लेइंग इलेवन में चेंजेस होते हैं तो। तो इनको एज प्लेयर रोटेट करो। और ये जो ऑप्शंस बताएं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, इनके अलावा गायकवाड़, स्टोइनिस और इंग्लिश, इनको भी ऐड कर लो। तो ये लोग को ना आप ग्रैंड लीग में अपनी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के तौर पे रोटेट करो और आप लोग ऐसे ही बहुत कॉम्बिनेशन बना सकते हो। और यदि आपका लक अच्छा रहा तो आपकी ग्रैंड लीग में रैंक भी अच्छी आ सकती है, ठीक है। और इस वीडियो से होप करता हूँ मैंने आपको काफ़ी कुछ सिखाया होगा, सिखाया तो एक लाइक करना। फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया है। फटाफट जाओ, जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है। बाकी चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।